हेलो स्टुडेंट्स तो वेटा DCM टेस्ट सीरीज में आपका स्वागत है आज हम DCM में जो आपका मेजर 6 है उसका सोलिशन करने जा रहे हैं पेपर ठूआउट NCRT से बनाया गया है पूरा जो है आपके हर एक सब्जेक्ट हर एक चैप्टर से क्योशन को लिया गया है और बिल्कुल क्योशन एक NCRT से आपके एक्जाम और ठोड़ा अच्छी प्रक्टिस हो गही होगी आपकी क्योंकि आपने नोलेज जो हो पूरी गे आपको बताना चाहूंगा बेटा की स्पीड और एक्यूरेसी दोनों का अगर अच्छा सामज़स से बैठ गया ना तो आप एक बड़ा स्कूर अचीव कर सकते हो तो यह दोनों चीजें भोत इंपोर्टेंट स्पीड आपकी बैटर हो और एक्यूरेसी बैटर हो अगर स्प और बायेलोजी में आपको पता है मीनिमम पड़ेगा थाको किलियर को करें स्टार्ट यहाँ देखो आपके क्योशन जो हैं पार्ट अ में क्योशन लिए हैं पहले मैं उसका distortion करूंगा उसके बाद में पार्ट बी का इक डिसकर्शन करें किलियर तो यहां सबसे पहले हैं आ Nic resisting हो एंडंजर जो एक सिंग्ट होने वाली संकत ग्रस्त है कोई ना नहीं है तो यह koşए हैं पार चालते सब्सक्राइं सब्सक्राइब virus अग मैं था कि नहल露 इस नहीं तरहिए निहां अकुराइब यहां भात पर बात कर रहा हूं खेर का想usst sven किल सीपलड कर लिया होगज भिछ फिल इन विच प्रिमिटीव सबस्टेटम प्रेजन तो वहां से आपका सेकंडरी सक्सेशन क्या होगा स्टाट और काफी इंपोर्टेंट है बता है एंसे एक बहुत अच्छे-चे क्लाइक्स जो कम्यूनिटी उसका अप्रोज कर लेता है कंपेर टूदा प्राइमिरी सक्सेशन ओके नेक्स्ट एकंटिनियस कोलम ऑफ वोटर इस प्रेजेंट इन अगर मैं वोटर की बात करो यह वोटर जो क्लाइक्स जो है उसको कौन मेंटेन करता है बिल्कुल सिंपल है आपने अच्छे पड़ा है ट्रांस्परेशनल फुल वगईरा की बात कि लेकिन यहां पर जो ऑप्शन के वोटर है यहां पर एस टू मोलिक्यूल से और आप जानते हो जो वोटर रुसकी फिजिकल प्रोप ऑट्रांस्फरेशनल करता है अच्छे में यहां पर इनर वोल्ल वेट वोटर जो मोलिक्यूल इसके साथ ही रहेंगे तो जो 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 कॉलम जो है उसकी कंट्यूनिटी मेंटेन रहें कि मतलब कैपलरी एक्षिन जो है उसको प्रमोट करेंगे और इंपोर्टेंट इसलिए अपने इसको क्योशन को यहां पर मेंशन भी किया है तो यहां पर देखो कोईशी फॉर्स वोटर मोलिक्यूल अब इसलिह होगा एड अब बात करते हैं नेक्स्ट क्योशन की इस प्लांट सो रिदूस्ट बायो सिंथेसिस ऑफ ऑग्जिन प्लांट होर्मोन से क्योशन डिजाइन किया गया है इस विद्यूंग अि पिंडोल इस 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 फेसिंग बिल्कुल सिंपल आपको देखो यह फिले जाना चाहरा है और वेशली जो ओग जनुश के अगर आपन पात करें तो प्रीकरसर वो यह होताए बैटा ट्रिप्टोफेन वेटा ट्रिप्टो फेन उसे से आपका क्या बनता है आपने प्योफिंदेजोंगे पढ़ा भी होगा और यह इस पेसिफिक होता है और इस को फेक्टर वह घ्र प्टर पर घ्र्ण को गातव आपका अगर से सब्सक्राइब कर्मेशन कम तो इटिज फेसिंग डेफिशिएंशी ओफ दा इंची अच्छा क्यों से ने पोड़ा दिमाग में रखना इसको और जितने भी आपके फीजिलोजिकल जो एफेक्ट से वो भी आद रखने करें बंदर में आपको बता है सारे टोपिक नहीं ले सकते सारा कंटेंट नहीं ले सकते लेकिन एक अप्रोच पे जा रहा हो है कि यहां यहां से जरनली विजना है जोग से उच्छे हैं मिट और भी और अव्टा इवेंट लिस्टेड बिलॉप इस नोट आपज़ूर्ड जो फेजेज हैं प्रोफेज मेटाफेज एनाफेज टीलोफेज सारी बातें आप पर करते हो तो इसमें पूछ रहा कि कौन सा जो इवेंट है कौन सी घटना जो है समसुत्री विवाजन के दोरान कटित नहीं होती देखते हैं क्रोमेटीन कंडन सेशन बेटा होता है और आप दिन जानते हो स्टार्ट का होता है किसमें इस जो फेज है उसके मार्च है दिन एक फिल्कु तो मिटो इन पॉच सेट्रो में क्या होता है सेब्सी अदेगा हो चंटरीज मैटोरा घुन कट्रोंड सन, चिंप शॉय और भी फिनोमेना। मैटोरा पॉरता है। कि मेंकर मियुश होगा ना dieta , कितने अच्छे क्रोमोस चाहिए हो जाए है हमोलोग구 स्क्रोमोजोम अे हंड्य कों से से डिविजन में हुण हमें मियों जिस में बहुत कर भिक होते हैं मियों तर रस्ट में अब आपके पूछ तर अगरे बात करेक तो प्रोफेस फस्ट के अंदर पेरिंग होगी रिकॉमिनेशन होगा तब इस में क्या हो जाएगा तो यह पांसर हो जाएगा यह फिनोमेना इस में देखने को नहीं मिलेगा कि अच्छा क्योशन में काफी जी आपन कवर कर लें और यह आपका टार्गेट ज्यादा से ज्यादा टोपिक जो कवर कर पाएं अपन देखो यह पेर दे रखे हैं तो मुझे जी तना पचादा आप सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स जो है कहां कि फॉर्म होता है यह पेर बिल्कुल सही है याद है तो यह याद हो आपको यह पूद्धे इसके बाद में आपका जाइगोटीन देन पैकाइटीन देन डिपलोटीन यह सारी फेजेज याद रखनी हैं डेड परसंट को सनाता इस से और सब के इवेंट्स जो हैं उनसे जनली क्यों सनाता रहता है तो सिनेप्टोनिमल कॉंप्लेक्स किसमें बना जाइगोटीन में और आपको पता है बिटीन दा होमोलोगस क्रोमोजोम है वह आपके पेर में आ जाएंगे तभी तो पेर होगी बीच में क्या विटा वहा पेप्टेन ऑर उस में आपके जो आहें हैं इनमे जो उनमें कॉंटेंट हूगा और ढूर जो करनेक्ट होंगे क्या होगा क्या अजिक पड़ गसमें वहीं पर नोगी प्र फोंगे हिए अरि वी अपién पेर इन तौर जहां नोडिल-्भद बनेगा वहां क्या होगा क्रोशंग और तो बिल्कुल यह सबस्ज गूमन सब्सक्राइब तर्थिकानेसिस और बिल्कुल सिंपल है अगया ओगा पूप सिनप्टोनिमल कॉंप्लेक्स वेरी सिंपल डिप्लोटीन करेक्ट मैचिंग तो जो सिनेप्टोनीमल कॉंप्लेक्स है यह देखो बनाए था यह डिजॉल किसमें होगा जैसे डिजॉल होगा क्रोमोजोम ठोड़े से सेपरेट होंगे जहां पर क्रोसिंग हो रहां वहां पर कनेक्ट रहेंगे तो आपको काईज मेटा दिखाई देगा ओके वाले पर पांचो स्टेज समझ में आगी होंगी आपको इनसे यह क्यों सनाते हैं आपके कर लोगे तो यहां पर पुछा क्या है है हाओ मैनी पेर्स और क्रेक्टली मैच्ट अपके सामने है इस तरह से आपको पेपर में भी करना है जो मैच उनको करेक्ट करते जाओ सिधा कांट कर ल शेक्सटीन करोमोजोम का नंबर कितना है उनी बात कर रवाद कर रव्यक्तर में जानते हैं जी फिर सीथ आप अधे में कितने हैं जानते हैं यह एग पूछ ने कितने हैं 16 से में इस यह होंगे नमजान जी इंटर फैज में लोगा बट डियेन कंटेंट जो है उब्लो होता मोनाड में होगा ऐस फेज में डूपलिकेशन हो गया तो इसमें आगा डाय डाय तो अजिए में सीप्रोमोजोम तो क्रोमोजम तो तो आख से थीजमें तो फेज होग तो आपके चाहे तो क्या करोगे 32 वेरी सिंपल इसे कुशन डिजाइन कर जयता है इसलिए सारे कॉंसेप्ट के लिए होने सी आपके पर मैंने बता दी आपको नंबर ओफ प्रोमोजोम जो है इंटरफेज में चेंज नहीं होता है बट डिये ने अगर यहां पर 2C है तो इसमें भी क्या रहेगा और यह कुमन क्यों सब्सक्राइब होंगे नेक्स्ट विच फॉलोविंग स्टेट्मेंट इस करेक्ट अबाउट प्लांट साइटो काइनेसिस बहुत इंपोर्टेंट साइटो काइनेसिस कोई सी लिए लिया है कि थोड़ा प ड़ोजए और एक्स्ट बता रहा की फाइदा हो जाए साइटो कानेसिस फटेव से होता है एक तो फ्रो में थर्ब दूसरा सल प्लेट मेनिता क requis prosecutor बेंट इस का करेक्टर अधिर साज द schneller बीच उमीच बनती है और प्लेट का जो formation हो इनसाइट साइए आउटसाइट साइच बतो सब्से तो कंसा होगा टाइज है आनसर कॉन सां जो पैंट हो गाओंव करें और अगर एनिमल सेल की बात कर लेता तो क्या बोलते आप फरो मेथट तो ही बट सेंट्री पीटल मेनर क्योंकि यहां पर जो फरो बनता है यह फरो जो बन रहा है देख लो गेटा आउटसाइड तू इनसाइड यह दीप होता जाएगा और कनेक्ट हो जाएगा दो सेल बन जे है निएर सब्सक्राइब डी जो लगएakers को विश्यूर स्कॉमेगर कैनेक् GUY पो WhatsApp अंहीज दोनों में सर्कुलर ज second है लोगे इन स्टों अनों में होती है लेकिं म मैट कंडल डीने में स्टों प्रोटीने स्टॉशेटेड नहीं तभी तो वह फी सब्सक्राइब दोनों में प्रजेंट तीनों करेक्टर जो है माइटो कॉंट्रिया और बैक्टिरिया में क्या हैं सिमिलर होके तो आपका सिदा अंसर क्या हो जाएगा बेटा फॉर्ट में चले जाएगा TO ATB Synthase Enzyme that help in ATP formation present in लोकेशन कर संदी कर देता है आप सब जानते है ATP Synthase Enzyme और इसी में क्या होता है आपका जो साही तो क्या करेगी ADP को IP के साथ जोड़ेगी information of ATP लेकिन कब जब इसमें से कौन क्रोस होगा बेटा प्रोटो प्रोटोन एनर्जी को काम में लेगी है किलियर तो यह भी डिटेल आपको पता है पढ़ी होगे आपने लेकिन अपने पूछ है लोकेशन तो ओविसली ATP संथिज कहा मिलेगा ज्याद करो बेटा माइट्रोकॉंड्रिया में होता है कि बता होगे इनर मंट्रोकव ल मेंडैंग कर those में होगा ह क्लोरोप्लास में घृत होगा ईयर कि इद्टो ना सब पढ़ेज में आपके बैक्टिरियल मेंब्रै बैक्टिरिया की design में प्रेजेंट होता है तो लोकेशन है तो आंसर क् iटेस्ञ इनर मेंब्रेन, है स्लियर ? इन्करेक्ट मैचिंग याद करने पड़ेगे लिए अगर आपने सही कर दिया तो अच्छी बात है और है गलत कर दिया तो याद कर देना कि आसे किसल आजाते हैं प्रोपर्टीज की त्रिप्टो फेन अर्प पियाद बिल्कुल सही बात है और आपको सबको पता है और कौन-कौन से होते हैं त्रिप्टो फेन तो ही है इसके लाबाँ फिनाइल एलानिन और टायोस है कौन है आपके इसने आगी क्या बोले है आर्जिनिन बेशिक आमिन इसीड बिल्कूल करेक्ट है बेटा बोलेको पोजिटिवी चाज रहा बाता हो याद होंगे आपको जो बेश्यक अजामपल तीन ही तो है आर्जिन लाइसीन एंड स्टेडिन इस्टिए इस्टिडिन असेंशेंशियल तो आपको याद रखने पड़ेंगे जो आपके 20 अमीन असीड है उनको दो कटेग्री में डिवाइड कर रखा अपने असेंशियल तो थोड़ा साइब्र हो गया रटने का और स्टीडिन बताओ असेंशियल है करोगे तो इस टीडिन जो है वो असेंशियल खिखा है तो याद उनको करना ही है तो बिल्गल सही है यह भी मैचिंग लूसीन तो यहां पर रोंग पूछा है तो आंसर क्या हो जाएगा आपका फॉर्थ वहां जा ने कि युँज युज फोड़े श्राइब करसे नहीं कर सकते हैं छोड़ के कुछ नहीं चाना है पड़ा याद इसको कोचिआ और आपूर गया सब्सक्राइब करें वहां जाएब जो आपने इसरो किस्मतुर खराब हो शुज तया उत्व होता है जो फोलोविंग स इसने बोले कि युरेसिल की है तो युरेसिल की स्टॉक्चर आपको याद हो नीची देख लो युरेसिल ही जिसमें दो कीटो गुरूप है याद है ना युरेसिल का केमिकल नेम भी आपने पढ़ा होगा इसकी नंबरिंग करते हैं तो 12345624 डाई कीटो पारिमिडिन करेक्ट है एलानिन देखो बेटा यह अमिनोग्रूप है यह कार्वोक्सिल ग्रूप है यह एच आगया यह आर ग्रूप आर ग्रूप में को नहीं ह तो यह आपको 20 टाइब का मिन भी याद रखने हैं तो यह भी करेक्ट है राइबोज यह राइबोज का वेटा इस्टक्चर दे रखा है बिल्कुल देख लो आपको यह राइबोज है इसमें कितने कार्बन है वेटा पाइफ कार्बन हो देना और और यह ओएज ग्रूप अस LIKE नो फीक देले राइबोज को आपकिन ना सीसेटोप इसाई इसका सइकेंड प्राइम है सेकंड प्राइम फोर्फ्राइम कि फीजैंक प्रेजेंट अग्या फंची का देखते हैं थेखते हैं हूद देखो ग्लू कोस की स्ट्रक्चर में यह का भिस्लिग है कि लिज़Er लेकिन पर देखो कोई गल्ती तो नहीं है ओएच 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 यहां पर देखो यह फूर्थ कार्बन पर जो ओएच नीचे की तरफ होना चाहिए तो गुलुकोज है यह उपर हो गया है यह गड़ड़ होगी और यहां वन टू थ्री थर्ड नम्बर कार्बन पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पांसर भी फोर्ट हो जाएगा जो क्या है रोंगली लेवल्ड है नेक्स्ट पर चलते हैं कि इस मुटेशन अकर सिन प्रमोटर ओफ लैकाई जीन देन अच्छा क्योशन है बेटा अब ऐसे क्योशन इसलिए डिजाइन की है यह ताकि यह तब ही कर पाऊगे जब पूरा अपका खिलियर आपको सबको बता है यह देखो इसका क्या है यहां पर होता है प्रमोटर और यह जीन एक और है इसके पास यह लैक आई जीन प्रमोटर है इसका यह लैक आई जीन तीन है ना किन से स्टॉन है स्टॉन है जैड़ वाई ए और पूरा याद कर लेना लैक अपरोंट से हर बार क्योशन आता है और बिल्कुल स्कॉरिंग होता है और ऐसे स्कॉरिंग क्योशन भी जिसके गलत हो जाते है तो उसको बड़ा नुक्सान होता है और गलत आपको करने नहीं बिल्कुल ठीक है अब देखो यह स्टॉक्चर आपके दिमाग में फिक्स है अब क्योशन पर चलते है इफ म्यूटेशन अकर शिंदा प्रमोटर और उसने बुलाए उसका यह इसका प्रमोटर है इससे में म्यूटेशन हो गया तो आप बताओ इसके प्रमोटर में अगर म्यूटेशन हो गया तो आपी मुछे बताओ गए चैन्ज हो गया तो यहां पर RNA polymerage नहीं आएगा क्योंकि लैका युटेटर प्रमोटर हो गया तो बना नहीं होगी और नहीं होगी तो operator जो है वो फ्री रहेगा तो यहां आरने polymerase हमेशा bind होके क्या करेगा इसका expression करवा देगा और यह ओन रहेगा क्योंकि आप जानते हो लेक उपरोन को प्री रहेगा फ्री रहेगा तो यह हमेशा ओन रहेगा तो बताओ यदि लैक आई जिन के पर्मियेज और फोर ट्रांस एस्टाइलेज जो लास्ट इयर क्योशन आएगी तो कर लोगे हाँ लेकिन दिमाग लगाना इसलिए क्योशन करवाया है कि इसके आगे पिछे भी सोचना मागा सकता है क्यों आजकल इन चीजों पे जादा फ्रेम कर रहा हो अगर क्योशन यह ह हुआ जा की है तो क्या होगा यह तो अगर मुट्रेंट अग्या चाहिए प्रमॉटर तो इस पर आरने पोली मेरिज कभी नी आएगा तो यह ता क्यों क्या रहा है अप्र हुआlor है ब्लब यह मां करीशन मिया कि अग्या ओपरेटर में म्यूटेशन हो जाएगा तो आप बताओ वह रीपेसर प्रोटीन जो बनती है व इसका एकस्प्रेशन फिर साहरा खेल इस तो मुटेशन वाले क्योशन जो है कर लेना कहीं स्पिन कर दे और जल्दी वाज़े में गलत ना कर दो थोड़ा इन पर दिमाग लगाना ओके कर लोगे कंटिनियूसली एक्सप्रेस यह आपका हर्षे चैस का एक्सप्रेमेंट जो है उसे क्वेशन डिजाइन किया है बड़ा इंपोर्टेंट है और जो नीट का पैटेंट का प्टेंट के उसने आप पचाई है जो अक्षर पूशता रहता है कनफरमेटरी एवेदेन्स किसने दिया था हर्षे चैसने धिडिया था हर्षे चैसने गेंपोर्ट हीस पे गिया था कि daí इख प्रीमेंट के मैंट मीटिल थेदिटल केंड हर्षे चैस इसने किस पे एक्सप्रेम्ट गिया था ऐकंड टेटीरियो थे confidence कोपड़ा एक्सपरी में न तो न्रेश चेहे जेंटि को पूरे एक्सपरी में होगा याध भी बोला हर्षे चाहए सती उस्पेलियू बैझा वी इस इंहें होगो हिं। इसका रीजन उसने पूश마 है क्यों पालू है तो मत और विजशी्ट है अब जैस्य लाइग्स कलीर और एक्स्परियमेंट इसका उनого है प्रोटीन है वही बैक्टिरियो फेज में दोई आइटम है एक तो DNA है और दूसरा प्रोटीन है और उन दोनों को हर से चैस को यह पता लगाना था कि जब इंफेक्शन करता है यह बैक्टिरिया में तो इसका DNA एंटर होता है प्रोटीन एंटर होती है और उसको अगर डिटक्ट करना है तो अबेसली इंकृरोप्रेट करनी पड़ेगी तभी आप डिटक्स कर पाऊगे की एंटर वोडे इसलिए उन्होंने सलपर और फोस्व 근데 इसलिए ने जो है उसमें पोस्पररॉस होती है लेकिन सलफर नहीं होती और जो ब्रोटीन है उसमें सलफर होती है यह बट सब्सक्राइब कर लोगे हर से चैसे एक्स्परिमेंटिस क्योशन के साथ पूरा के लिए और यह प्रक्टिस आपको करनी है यह क्योशन आगया उस टोपी को कवर कर लें कि अच्छी बात है नहीं है तो तुरंत उसको कवर करो अब यह आपका प्रमोटर टर्मिनेटर दिजार्दा ट्रांस्क्रिप्शन अनू लेकनी काई यह उन से क्योशन बनाया है अच्छा क्योशन है देख लो मालूम भी होगा आपको इडिंटिफाई एंड बी डाइगराम इसमें यह है यह ए और यह इनको इडिंटिफाई करना है बड़ा सिंपल है सबने याद कर रखा होगा यह प्रमोटर आपका यह टर्मिनेटर है और यह श्ट्रेंट कौन है देख लो प्रमोटर के रैस्पेक्ट में जिसकी डिरेक्शन 325 वो टेमपलेट होती है और जिसकी 5 to 3 है वो coding होती है तो जो A strand है बिल्कुल क्लियरली दिख रहा होगा that is the template strand रटने का नहीं है बेटा यह और B कौन है बेटा coding strand बड़ा प्यारा statement आप का NCR टी का promoter define the template and coding strand promoter के respect बेब बता पाओगे template कौन सी है और coding कौन सी कर लोगे बड़ा simple read the following statement कुछ statement आपके NCRT के statement पर इनको प्रीड करते हैं photo period effect reproduction in seasonal breeder बोथ plants और अनिमल बिल्कुल correct है आपके इनिशाट का statement photo periodism जो है दोनों को जो क्या करता आफेक्ट करता है आपके चाहिए plants और अनिमल जो बेडिंग करते हैं उसको एक्ट कर रहे बोडी मास इंक्रीज हो रहा है तो उसको reproduction तर ना बोलोगे ग्रोथ है वो रिप्रदक्शन निए रिप्रदक्शन का मतलब क्या है प्रोजनी का formation तो यह statement incorrect Metabolism is defining property of all living organism बिल्कुल सही है बेटा metabolism आपका consciousness है इस आपका इस आपका इस नेस है इस आर दा living organism बिल्कुल गलत बात है बेटा self-consciousness only present in human beings consciousness is the character of all organism but self-consciousness जो है स्वैचेतना जो है वो के उल किसका लक्षण है मनुष्य का लक्षण है तो यह statement क्या हो गया incorrect हो गया पूछा क्या है देख लो चूज दा correct statements कौन कौन से correct दीख रहा है आपको A and C सब्सक्राइब क्या हो जाएगा आपका correct पूछा है तो correct पे जाना आपको A or C correct clear okay आप चलते नेक्स्ट कोशन पर ओके बेटा बात करते हैं 167 which option is not related with bacteria diversity में आपने बैक्टिरिया की study की होगी कौन सा बैक्टिरिया से जो है संबंदित नहीं आप बता होगी नाइट्रोजन फिक्सेशन अबिलिटी होती है बैक्टिरिया सही है फोटो सिंथिटी के अबिलिटी बैक्टिरिया फोटनिशिक भी करते हैं यूजफूल इंजिनिरिया आपने जैनिटिंग इंजिनिरिंग इनका यूजबिक अब्स भी काम बेले ते इनसे आपन फ्लास्मीड भी बीटेन करते हैं तीयुक्त प्रोपर्टी बैक्टिरिया में नहीं होती तो हम लृट जानते ना बिटाए्क इनसे प्रोपर्टे फोर्मेशनिक विघ्ची में आपको बैक्टिरिया मैं डिधान उन प्रोड़ेइन द्टने यहां इनन का कोई भी शिकन के एसन इसे पर बहुत सिंपल एक के शूट इस्सुर इस डिल्कुल सिंसले क्यमा स्वालिज इए वो लिविंग टिश्यू हे और मेकनिकल अचसन का में के में रिख मैंकि के केलियर कर लोगे ठीक है तो बात करते हैं कि उसे नंबर 169 विच फॉलोविंग करेक्टर इस नोट रिलेटेड विद पैरेंकायमा कौन सा लक्षण भृद्धु तक से संबंदित नहीं है पैरेंकायमा आप बिल्कुल जानते हो परमानेंट इस्यू का एक्जामपल है तो कौ इस पेस क्लियर इट फोर्म था मेजर कम्पोनेंट बिदिन और गंविल्कुल इंपॉर्टेंट बहुत सभी बात है इसलेटेट्मनेंट बिल्कुल इसली पैक्टर इस्पेस बहुत सेल वल आर्थिक अन्ड लिगनिपाइड इक्र्क् इसका प्रपर प्रोपर्टी कर लोगे तो यह स्टेटमेंट इनकरेक्टर पुछा भी है तो आशर क्या हो जाएगा आपका फॉर्थ नेक्स्ट रिड़ फॉलोविंग स्टेटमेंट्स कुछ स्टेटमेंट्स दे रखें वह आपको रीड करने फिर उसमें बात करेंगे कि कौन सा बैक्टिरियल पिली जो है जो जीवानों के अंदर जो रॉम होते हैं पिली उनसे रिलेटेड देखो दियार मेड़ पॉफ पिली प्रोटिन यह सोटर देन फ्लेजिला है एल्पिं जैनेटिक रिकोंबिनेशन प्ले इंपोर्टेंट रोल इं मुमेंट तो अब बटा पिली की बात करें तो मेरे खाल से सब जानते हो भी यह बैक्तिरिया है इस बैक्तिरिया में यह टूबलर स्ट्ट्ट्ट्ट्र जो एप आपन बोलते हैं पिली पिलाई ओके एंड पिली इस मेड़ पोफ स्पेसिफिक प्रोटिन देट इस प्ली प्रोटिन लेकिन आपको पता है अधर जो सर्फेस स्ट्ट्ट्र होती बैक्तिरिया में उनकी बात करने यह लो बेटा यह फिंबरी है यह फिंबरी नंबर में प्रोटिन बिल्गुल सही है यह फिंबरी जेनेटिक प्रोटिन बिल्गुल सही है तो बताओ कोन से पिली से रिलेटेड हैं तो यहां पर आजाएगा एबी सी आंसर क्या होगा यह रहा एबी सी नेक्स्ट कंसिडर दा फॉलोविंग करेक्टर सम फ्लावर यह फिंबरीलोजी का पर क्योशन आ गया है और बिल्कुल सिंपल है और इनी के उपर ही जनली क्योशन डिजाइन होते हैं लाइट एंड नोन स्टीकी पॉलन ग्रेंज एग्जर्टेड स्टिग्मा एंड एंधर लार्ज ओफन फैजरी स्टिग्मा फ्लावर कलर लेस ओडर लेस एंड नेक्टर लेस यह कुछ करेक्टर दी हैं फिर पूछ रहे हैं अब फीचर सा रिलेटेड विच किस रिलेटेड हैं तो विचली ऐसे गर करेक्टर होंगे जनमें पॉलन ग्रें लाइट हैं नॉन स्टि लाइट इस पैसा जीफ क्लियर यह किस के लिए होते हैं जहां पर क्या होती वेटा एनिमो फिली वाइव पराग्म कर लिया हो गए बटा सिंपल है अमसर क्या होगा इसका एनिमोफिली वोटर पॉलिनेटेड प्लांट कुछ एग्जामपल दी हैं आपके हाइड्रोफिली नियुफिली को मैंने बात की तो देख लो वोटर पॉलिनेटेड प्लांट कौन-कौन से हैं पहले तो बताओ सारे एक्जामपल आपके जुस्टेरा हाइडिला वैलिस नेरिया वोटर एक्जामपल है याद दरने पड़ेंगे और अच्छे कोसित साते हैं बटा अब आपको सिक्सक्री निल जाएंगे और बिल्कुल स्कोरिंग है वहां पर उप कि मैस्टा फॉलोविंग कोलम फर्स्ट एंड शेकिंड एक्जामपल से अपने लिए इसने में कोलम फर्स्ट में दिया साइक्लोस्पोरिन एंड इस्टेटिज और दोनुभी बड़े इंपोर्टेंट है बटा काफी बार क्यों सनाज को एंसे साइक्लोस्पोरिन जो ए है कि एक तेरह से बाइक्टिव मोलीकुल है कि से त्राइको डिरम फॉली इसपोरम है तो दीको स्टेटिन भी बाइक्टिव मोलीकुल और इंपोर्टेंट इपरियो प्रूरीड प्यूरियस एक तरगी किया है इस्ट है और यह ब्लड कोलेस्ट्रोल लोवरिंग एजेंट का काम करता है इसको मैच कर दो ना इसलिए करेक्टर लिए हैं कि सारी चाहिए याद हो जाए और यह दोनों बहुत इंपोर्टेंट है कि स्टेटिन मोनट सिक्वान इसके साथ यह बीформ emba적 कर दो इस जो अपनी बोड़ी में जैसे मैं दो किसी में कोलेस्ट्रोल का लेबल ज्यादा है तुज को इसके स्टेटिन देदो जाएगा और जोब्लाध कोलेस्ट्रोल सिंथी सइब जाएं इंजाइम कर लोगें ने बूद इंपोर्टेंट थे दोनों कवर कर लिए मैंने मैच कर दिया कर रोगे आनसर नेक्स्ट विच फॉलोविंग पेर ऑफ बायो फर्टिलाइजर इस मैंनली फाउंड इन वोटर ऑफ पैडी फिल्ट्स जो पैडी फिल्ट हो तो बड़ा सिंपल है किसको साइनो बैक्टिरिया ब् और यह प्रसिद और यह आपके बिल्यु गरी नेल गें जिनका यूज़ करते हैं जो इंक्रीज़ दा फटिलिटी ऑफ दा स्वेल आपके अड़िए और और यह फोटो इंधिक भी है और यह नाइट्रजू को फिक्स भी कर देगा इस पर यूज़ करते हैं आज आज़िए अपने लिए ताकि इन पर डिस्कॉशन हो जाए। PCR जीन एम्प्लिफिकेशन बिल्कुल सही है, PCR की हल्प से करते हैं अपने, जीन एम्प्लिफिकेशन, इन विट्रो डिन ए रेप्लिकेशन ही तो है PCR, एलिजा, मोलिकुलर डियागनोसिस में, एलिजा जो है उसका रोल है, मोलिकुलर डियागनोसिस में कुछ एक्जामपल दिये न, PCR, अलिजा, जैनेटिक, इंजिनेरिंग, एल्फुल पॉर दा मोलिकुलर डियागनोसिस तो ये भी सही है, पूरा डियाग्राम याद करके जाना, क्यों सनाता है उससे, और ये नेचरली प्रजेंट नहीं होता, आपका रोप जीन होगी, ये सब याद रखने हैं और जो आरी हैं, के लिए रेस्टिक्शन साइट भी प्रजेंट है, तो पूरा PBR 322 structure याद कर लेना क्योसना आता है 100% लाइसओजाइम, इस ब्रेक ओल टाईप of cell wall, ये गलत हो जाएगा बेटा, अंसर भी है, इन्कर्रेक्ट हो गया, क्योंकि लाइसओजाइम आपको पता है लाइसओजाईम, ये क्या करता है ये बैक्टिरियल सेल बोल को ब्रेक करेगा, बैक्REAM करता गया है लइस जाइम dedikड ऑफ भीटयों नाग नाम वा सो तो उसको यूस करते है जब आपको ऑप को जैनेटिक अस्बाइब ऑप criticism ल्एक्र मेस नहीं प्रकार की ऐस्वेसिटती को नहीं तो डेल के बेंग और नाग Laksh करना आपको यह सब आपकी क्लीर होने चाहिए कि अपने आप में बड़े बड़े टोपिक है पीसी आर बहुत इंपोर्टेंट अक्सर को सनाता है इससे अलीजा टेक्निक मालूम होने चाहिए यह स्टक्चर मैंने बताया से भी को सनाता रहता है अब इस लेवल पर आगे आप लोग जो भी मेजर शिक्स तक पहुंचे हैं वेटा सारे मेजर सारे माइनर जिन्होंने दिये हैं पूरी सीरीज जॉइन की है तो मेरे खाल से आपका अभी तक 90 95 परसेंट जो पाल्टे टिप्स पर हो जाना चाहिए अभी कुछ टाइम और बचा है बाकि और रिकवरी हो ज ज़्यादा होगा ठीक है नेक्स्ट स्टेटमेंट दियें इसमें दो टू क्लोजली रिलेटेड़ स्पीशीज कंपिटिंग फोर सेम रिसोर्सेज चैनलोट को एक्जिस्ट एंड इंफिरियर वन विल बी ऐलिमिनेटेड इवेंट्वली इहीं क्लियर कर देते हैं बिल्गुल स्टेटमेंट आपका आपका आप प्र पिलबुत वेसचिज पिल इंवार्स इंवेंट्ड कर करेंगे, अगे चलते हैं में इनखेडेंग कंपिटिंग मर्सों दीध्र मों गूल स्टैमेंट इंवेंटेज इन डिलेटीयर का अरव बिल्लय कि अनट व्तु आपका क्या ट्रमसे वाड़ा आट एंगे, वाग म पिल्पल इंपोर्टेंट है ग्रीन हाउस जो गैसेज हैं इंक्रीज होरी है इसके लगा ओजोन डिप्लीट हो रही है उनकी वज़े से दिप्लीजन भी हो रहे हैं और यह में को आपका जो ग्लोबल रेफेरेंस वगरा ग्लोबल वार्मिंग में का में रोल है तो दोनों जो ह प्रिट ओके नेक्स्ट मैस्दा और्गनल गीवन इन कोलम फर्स्ट एंड कोलम शेकिन देर फंक्शन विद्गोलम सेकिन चूज करेक्ट ऑप्सन बड़ा सिंपल है क्योंकि जो फंक्शन से वहां से भी तो इसन डिजाइन कर लेता है देखो यह डारेक्ट यह बात कर लें मतक्स लाइसिं पैसे तो इससे इसको कर फोल्सी बोड़ी जख़रह ग्लाइको सलेशन क्या ग्लाइको श सीलेशन पोले तो जो प्रोटेन और लिप्रि Downs कार्वाश्टर को एडर गारेगे लिए विस जैसे ग्लाइको प्रोटीन और क्लbene का फॉर उनके यहाँ पर फंक्शन के अपने बाद कर लोगे मैच विच ओफ दा फॉलोविंग प्रोटीन इनिविट दा ग्रोथ और बैक्टिरिया प्रोटीन जीवानों की व्रद्धी को संदमित करती है कौन सी प्रोटीन है जीवानों इन्फेक्शन को प्रिवेंट करती है तो बताओ बैटा और आपको पता है अगर बैक्टिरिया के इन्फेक्शन रोकना आपको यह लो बैक्टिरिया इन्फेक्शन हो रहा है माल अपनी बोडी में और इस infection को prevent करना है तो इसको prevent करने के लिए आपके पास दो आइटम है lysogyme and penicillin clear तो lysogyme, penicillin दोनों जो है उसको यूज करते हैं पर और बेक्रेटिरिया को किल करने के लिए तो और यह आपको मालूब हो नजीर, lion enzyme है और enzyme जो है protein nature के होते है penicillin जो है वो anti-biotic हैज और प्रोटीन नेचर नहीं होती है बाटा फेशिपीट नेचर ना उनमें कोई लिपीड नेचर ना कर्वाइब नेचर वह स्पेसिएपिक पेमिकल्स होते हैं रिटार्ड और पेथोजेंट पुछ आग जाओ विजव फॉलोगिंग प्रोटीन इनीभिट दा ग्रोथ ऑफ बैक् हां यह ना होता आपका प्रोटीन ना होता विछ फॉलॉइंग इनी भीड़ा ग्रोथ तो आप दोनों पर जाते बहुत पर जाते पेनिसलीन लेकिन अभी प्रोटीन पूछा है तो किसे किस पर जाओगे लाइस हो जाए अगला कर्शन इफ डबल इस्टेंडे डी एने हैज 20 टरंस देन कैल्कुलेट दा नंबर ओव बेसेज बड़ा सिंपल करसल है यह रहा है आपको पता ना डी एने के अंदर जो टरंस होती है उनके बेसेस पर आप कैल्कुलेशन कर सकते हो लेंध भी कैल्कुलेट कर सकते हैं और आप सब जान थूहंड्रेड बेस्पर क्यार्श बिट इसने पुछा है नंबर ओव बेसेज तो पताना है पिए ओप बेस्टे बेस कितने हो जाएंगे विटा फॉर हंड्रेड बेस्ट डबल कर दो गे ना किसी दांसर हो जैगा तो 400 इस वीच विच व फॉलोविंग नेचिरल वेक्टरिज वोर जो फॉर जॉज फॉर खोर उन गेज बैक्टीरिया और बैक्टीरिय में आप को अगर जॉनिंग करवानी है तो वैक्टर कम लें गए बैक्टीरिया के लिए काम में ले सकते हैं इसने पूचा आज़ेँ आवस करते हैं लंग एकलिवेक्टर मोलक्ता इसक्रस है ने एकल्स ऐसी डी पूस्य देखो लेमडा तो तो पॉचा क्या आप चलते हैं नेक्स्ट पर आजाओ, consider the following statements, meiosis ensure the production of haploid phase in the life cycle of sexually reproducing organism, बेलकुल करेक्टर बेता, आपके NCRT में, जहां meiosis स्टार्ट हो रखा है, वहाँ पर introduction के अंदर कुछ नहीं तो पूर्ण बातें रहे रहे हैं, बहुत इंपोर्टेंट जो हैं, concept बहाँ पर उन्होंने ब मियोसिस जो है, वो करता क्या है, बेटा, diploid cell 2N, मियोसिस होगा, तो क्या है, बेटा, N, gametes बनेंगे, haploid phase produce करेगा, और जो fertilization है, उसके तुरू क्या होगा, gametes आपस में, वापस से diploid phase को restore कर देगा, तो पहला statement करेक्ट हो गया, fertilization restore the diploid phase in the sex reproduction organism during the life cycle, दोनों statement क्या करेक्ट ह है, haploid phase fertilization restore the diploid phase, यही रीजन है, कि आपके जो generation to generation chromosome का number जो है, वो constant रहता है, उसका main significance किसका है, मियोसिस का, कर लोगे, क्योंनों statement क्या है, A, B, बोथ, करेक्ट, ओके, ठीके मेटा, आप चलते हैं, next question पे, identify given diagram of the cell during division, रहो, आपके cell cycle में काफे सारी structure sensority, तो इस structure देके भी आप से क्योंसन डिजाइन करवा सकता है, कि इसको identify करो, कौन सी phase को यह represent कर रहा है, तो बिल्कुल simple है, कर भी लिया होगा आपने, क्योंकि diagram को देखके तुरंच आपको जाना है, कि कौन सी phase है, और diagram में क्रोमोजोम जो है, उन्हीं के बाता पाओगे, दूरिंग दा मियोसिस, और मियोसिस में भी गवाता ही case, मेटाफेज, फस्ट, यह condition देखो बेटा, बिल्कुल clear है, यह कहाँ पे है, एक्वेटर पे, लेकिन यहाँ पर टेटराड नहीं है, यहाँ पर यह डायाड की फॉंग है, ओविसली यह situation आपको कहाँ देखने को मिल यह option में जाओगे, पता लग जाएगा, मेटाफेज ही है, लेकिन यह मेटाफेज फस्ट नहीं होगी, मेटाफेज, सेकंड होगी, देखो यहाँ डाइगराम के according, जो A है, वो कोन है, मेटाफेज, फस्ट, और जो B है, वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, मेटाफेज, से कर लोगे ना, मेटाफेज फस्ट पे आपको टेटराड दिखेंगे, किस पे एक्वेटर पे और मेटाफेज सेकंड जो है, उसमें टेटराड नहीं होगे, डायाड हो, क्लियर, इंपोर्टेंट कॉन्सेप्ट है, डाइगराम याद रखने कुड़ेंगा, गाइगराम याद इस परताड़ आगे, कंझीर दर फॉलोविंग मैचिं, स्पलिटिंग और सेन्ट्रोमीर, मैचिंग दे रखिया है, सिधा आपन बात कर लेंगे हैं, कौन सी करेक्ट यादि, कौन सी करेक्ट यादि, इस मपूर्भी सेटींग बिलकुर सही बात है, नुकलियस रीअपियर तीलोफेज वापस से रीअपियर हो जाता है तो गलत हो गया एनाफेज में होमोलोगस अगर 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 करक्त हो जाता है तो गलत है क्रोमोजों का दूपलिकेशन जो है वह समय होता है तो यहां पर देख लो तुम्हारे सामने एंड बी जो है आंसर के हो जाएगा यह रहां एभी और करेंट क्लियर अगर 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 अगे डाइवर्सिटी से दावाल और अम्डेट विद शिलीका एंड दस इंडेस्टेक्टेबल इन बिल्कुल सिंपल है शिलीका किसकी सेल वॉल में प्रेजेंट होती है ओविसली डाई एटम्स मालूब है नहीं है सो बोक्स लाइक स्ट्ट्ट् सिलीका प्रेजेंट होती है तब ही यह जो सेल वॉल है कैसी होती है इंडेस्टेक्टिवल होगी ठीक है तो यहां सिंपल देखो कि असने पुछा है इंडेस्टेक्टिवली चीफ प्रोडूशर्स ऑफ दा ऑसियन वर्लिंग विप्स तो देखो डारेक्ट उसने डाइटम में नहीं दिया है यह चीफ प्रोडूशर ऑसियन कर दिया तो आंसर भी हो जाएगा क्या आप जानते हो डाइटम जो होते हैं वो चीफ प्रोडूशर होते हैं कर लोगे बिल्कुल सिंपल है स्पोरफाइट इस नोट फ्री लिविंग बट अटेस्टू प्रोडूशर दोर्सी वेंट्रल थैलोईड गेमेटोफाइट एंड डिराइव नरिश्मेंट किट इन दा लाइफ साइट बिल्कुल सिंपल क्योशन आपकी ब्राइफाइट से रिलेटेश आप जानते हो नही दो जो होते हैं लीवर बट कई हैं इनकी जो बोडी होती कैसी होती वीटा डॉर्सी वेंटर थैलोईड गेमेटोफाइटिक बॉलियु जब लाइब शाइकिल होगा उसमें स्पोरफाइट जो है उसका फॉरमेशन होता है और आप जानते हो फूट सीटा कैप्सूल बनता ह और जो आप पे sporophyte है वो डिपेंडेंट होता है नरिश्मेंट कहां से अप्टेंड करेगा इसने पूछा किया देखो फोर्टो सिंथेटिक डॉर्सी वेंट्रल थेलोईड विशली गेमेटोफ़ाइट इस फोर्टो सिंथेटिक वो डॉर्सी वेंट्रल है लाइक नहीं दिखाई देगा तो इसी दानसर क्या होगा आपका मार्केंशिया अब बैटा बात करेंगे अपन सेक्शन बीकी सारे को सब्सक्राइब करने ते कर लिए आपने अब सेक्शन बीके अंदर तोटल जो किशन है वो 15 है और 15 में आपको किशन जो है वो अटेप्ट क आपका करें चलो आगे कंसिडर दा फोलोविं ग्राफ बिल्कुल सिंपल है ग्राफ आपको यहां पर दिखाया गया इजर पॉपुलेशन है कि टाइम है इजर पॉपुलेशन डेनिसिटी दे रखी है इजर टाइम और ग्राफ मेरे कहल से किलियर हो रहा होगा सिग्मोड है पेटा यह आपका लैग फेज है यह लोग फेज है इस्टेशनरी फेज है किलियर और सिग्मोड जो करव है विल्कुल रियलिस्टिक होता है ऑबिसली वहां पर रिसोर्सेज है वो अनलिमिटेट नहीं लिमिटेट होता है इस कर्व ओफ ग्रोफ इस टीपिकल और मॉस्ट बिल्कुल पर रियलिस्टिक होता है सिग्मोड तो कि आप देखो गे जो रिसोर्सेज है उनकी लिमिटेशन है एक कंडिशन आएगी जहां पर स्टेशनरी फेज है और सिग्मोड कर्व में क्या होगा बैटा लैग फेज जहां पर इनीसली जो है ग्रोफ कम होगी फिर अगर बात कर लेंड़ जैसे पर अगर बात कर लेंड़ जैसे पी यहां पर होगा क्या अगर मालो नेच्रेल रिसोर्सेज है उनकी लिमिटेशन है और यह गर अगर अगर इतना हाई रेट हो जाएगी कि वह बहुत जल्दी रिसोर्सेज अगर शुद्ध कर लेंगे और सरवाइव निश क्या हो जाए का मुझा अपने आपको लंबे टाइम तक सस्टेन नहीं कर पाए तो स्टेट्मेंट यह भी क्या हो गया और दोनों स्टेट्मेंट क्या है करक्त है तले जाओगे आंसर पे क्लिए किलियर नेक्स्ट इन सम्मे आपर लेकिन यहां पर रोजनमेंसी रोजनेंट इंटेट्टि आपको अधर अग्जाम्पल कि अंदर जो पॉलन्ड करीटि इन कुछ महीनें तक हो सकती कुछ मेंनों तक हो सक्का पाइजन क्या जिको उनमें कुछ स्पेसिपिक प्रोटिन प्रजेंट होती है को रहीं पर जो specific proteins हैं उनकी प्रजेंस में उनकी जो वाइविलेटी है वह क्या होती है ज्यादा होती है और इंपोर्टेंट कॉन्सप्ट है तभी आपकी इंसा इस पिए इस प्रोटेंस प्रोटेंस कर लोगे को और है लोगे ट्रोफिक लेवल री प्रजेंट गुष्ट भीग विल्गुल सि्मuman अपने पड़ा है अधिक नियुके कि अजटे जारी ऑल्प्रिव होते सलाथ ही तो पमिनिते लेवल के अपना बात करते हैं जैसा भी आयए आप पॉशन इस तर जो डिजाइन करते हो ट्रोफिक लेवल टी वन टी डू सारी तो एक लेवल के अगर बात कुलों तो इसमें क्या प्रजेंट है विटा विशल एक कम्यूनिटी प्रजेंट है इसने अप्शन में अउनली पॉपुलेशन नेवर एको सिस्टम एको सिस्टम की ब प्रोडूशर से तो डिफ्रेंट टाइप की हो सकते हैं प्रामीरी प्राइमरी कंजूमर है मालो यहां पर हर्भी वोर्स है तो हर्भी वर्स भी वी क्या है वारिस टाइप के अलग लग इस पीचीज कर लोगे बिल्कुल सिंपल क्योसन है प्रोडूशर एक ट्रोपिक कॉलन काइमा है उसको रिप्रजेंट कर रहा है किलियर इनिशाटिक अडाइगर आपको इट अकर सिं लेयर बिलो एपिडर्मी सिं रूट ओफ डाइक कोटिलीडन प्लांट इसमें गलत को यह आपको क्या करना है कि सलेक्ट करना है और पहला स्टेट्मेंट है यह जड़ों कि दो तुछा के नीचे प्रतों मैं होता है बड्या एक गलत हो गया क्या है कि बसक्तिक अड़ों काइमा यह जो है वो रूट सम फोता है नीए बात कटम का होगा यंग स्टेम होता है इंग इंग स्टेम में होता है तो यहां पर इसने क्या दिया है टुरुट ऑफ दाए श भी शरकी श्रुज़ी प्राइट बिल्कुल कारक्त है हैات पर्लोग क्योंक एक निक्टी कि जाएलोय प्रगा कॉसे इफ मैकनिकल स्एया इंगे फिर्ट स्विट इसरोक के diu क्योंक है शे अब इसके बनी है इसको बोलता है प्रोटो प्लस्ट करोगे तो क्या होगा वह एंड वोटर इंसाइड जाएगा और बड़स्ट दो जाएगा तो बड़ा सिंपल इट विल इसके हैं Select the incorrect pairing, देख लो बेटा, pairing के according बात कर रहे हैं, Back and Yak, using HGP, बहुत important है बेटा, Human Genome Project में कौन से, वेक्टर काम में लिए गए थे, Back and Yak, और host cell की बात करें तो, बैक्टिरिया एंट इस, DNA probe, using DNA fingerprinting, बिल्कुल सही है, DNA fingerprinting में DNA probe यूज करते हैं, VNTR को यूज करते हैं, अजे, probe over VNTR के हैं बिल्कुल सही है, DNA को अगर विजीबल करना देखना है, तो आपको इथीडियम ब्रोमाइट से, स्टेंड करवाना पड़ेगा, Protein probe, using PCR, PCR में कहां probe काम में लेटे हैं, इनकरेक्ट में चीह होगी ना, तो आंसर भी आपको क्या हो जाएगा, 4th, clear, next, which of the following statement is wrong, statement read करो, golden rice is vitamin A rich, बिल्कुल सही है, golden rice, GM rice, genetically modified rice, उसमें vitamin A rich होता है, simple सी बात उसमें beta carotene gene जो आपने इंटेड्यूस करवाते हैं, विटामिन A जो है, ज्यदा मिलेगा आपको, जो night blindness बॉलेगा पेसेंट न के लिए बहुत उसको होता है, BT cotton is insect resistant crop, बिल्कुल सही है, बीजाइन की थे आपने BT cotton, insect resistant है, humulin is recombinant insulin, देज, used to treat diabetes, बिल्कुल सही है, humulin, यादने सारी point याद होने चीह होने चीह है, इसको प्रोडिस किया था, इकोलाई में किया था, बैक्टिरिया में प्रोडक्शन किया था, रोजी इज क्लोन ओफ काउ, बिल्कुल गलत बात है, यहीं के लिए हो गया ना, पकड में आगे होगी बात, रोजी, रोजी इज, जी एम काउ, यह जेनेटिकली मोडिफाइड कि आपने प्रोडिस कर रहा है, तो रोजी काउ से रिलेटिर स्टेटमेंट हो सारे याद कर रहे हैं, क्यों से आता रहता है, तो यह इंकरेक्ट कौन साइस में रोंग और तो होगिया, मैं इसके बात करते हैं, इसकी बनी होती है, इसके बन Спॉर benefici की विच अफ़ेक्टेट जी इंकर्ड़ यह भीत तक नन नहीं है किलियर है बिल्कुल सिंपल स्थेट्मेंट है इसली क्या हो गया इनकरेक्ट पोलन ग्रेन एग्जित एक टू सेल स्थेज टॉम माईक्रोश फोण इंच विल्कूल सेहिए ऑफटेटिस एक फिर्टिसने में यहां गाँ आपका तू सैल सेज में इक वर तो आपकी विसी होती है वो क्या होती बेटा बिगर एंड कंटेंट की रेगुलर सेपोफ निकलेस निकलेस भी रेगुलर से पाउता है तो यह देखो यहां पर पुछा क्या है आप से यह स्टेटमेंट भी करेक्ट हो गया तो पूछा किया है विटा राइट पॉर्ड पॉलंड कितने राइट है तो अब चलते नेक्स पे यह देखो चाइना रोज एंड गवावा सो रेस्पेक्टिवली मॉर्फोलोजी की क्यों से बिल्कुल एक्जाम्पल आपको याद करने ह अब चाइना रोज और गवावा उनकी बात करें फालो टैक्सी तो भी चाइना रोज जो है उसमें वेटा कौन सी अपोजिट शिम्पल है क्यों सब्सक्राइब का फैस्क्टिव जाएगा विच ओफ फॉलोविंग इज कंडेक्ट और एनर्जी ट्रांसफर अक्रोस प्रोपिक लेवल वेरी वेरी इंपोर्टन वेटा इंपोर्टन में से कौन सा पोसक इस्तर के मदे उर्जा के इस थानांतरन के लिए कंड्यूट्स के रूप में काम करता है यह कंड्यूट्स होत करते हैं और यह बहुत इंपोर्टन कॉंसप्ट आपकी एंसियार्टी का जो प्रीडेटर होते हैं वो किसका काम करते हैं कंड्यूट्स का सन नाल जिनको बोल जेते हैं किलियर वही तो क्या करेंगे अनर्जी का फ्लो करवाएंगे जैसे आपने पड़ा होगा ना प्रीडे और प्रीडेटर हिस लेटर नेकूस्ट इन अपटे इनिध्र्ड आहर्डवूशन रीडवी स्टेजिब भाइं पूरा नियुट्फ सप्सक्राइब को स्टेज़ डिजैन की सवच जल अनू करवण में जड्ल, अनू पवस्था से पहले की बात कि आती है, तो मेरे ख़यल स आपको याद होगा। सबसे पहले क्वाने थो रृटा। स зна mesure कर के जिए जैसे प्रोटेट को मैं ओर इससे बाएद Everett है। उसके बाद चाहिंगे और अब का फ्लोटिंग सॉप्लांट फ्लोटिंग प्लांट ए गेगलिए अगूर फ्लोटिंग में फ्री फ्लोटिंग वाले हाईंगे बिल्कुल सिंपल है ना जो सीक्वेंस जो बता रहा हूं आप इनिसाटी से देख सकते हो मैं वैसा आपको रफली बता जाता हूं और उसके बाद में फ्लोटिंग स्टेज के बाद में कोन आते हैं बेटा आपके रीड श्यम पाएंगे रीड श्यम के बाद में कोन आएंगे बिटा आपके मार्स मेडियो उसके बाद में स्क्रब आ जाएंगे बड़े बेड़े ट्री आएंगे उसके बाद में फ्लोटिंग स्टेज कर लोगे सिंपल था इसमें देखो यह कुछ डेटाबेस दिये है यह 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 वागरा कई बर पूछ लेता है विच ओफ फॉलोविंग ऑप्शन री प्रेजेंट करेक्ट मैचिंग इनको याद कर ले ना यहां तो आपके पास ऑप्शन हो सकता है लेकिन नहीं होगा ठीक है तो मैं डारेक्ट आपको बता जेता हूं यहां पर यह किस तरह से आपको याद रखना है किल कर लोगे यह जो आपका नेशनल एनवायरिमेंटल जो एक्ट है वो कब की बात है वेटा इसको किस से मैच करोगे 1987 एयर एक्ट यह आपका 1986 मौंट्रियल प्रोटो कोल किसे गरट कर दोगे 1981 एंड क्योटो प्रोटो कोल करट कर दोगे 1996 एयर है इसलिए डाल दिया कि थोड़ा इनको याद रखे है क्लियर तो यहां पर सिंपल है आपका आंसर भी कौन सा हो जाएगा यहां पर थाड़ आंसर हो गया क्या कि जिती है इन कैम्बियम इज़ जो कि अगर रहा गर बात करहें है तो रूट में जो में घूंप्ली शेकेंटरी औरीजन का होगा यहां जान्दा भी रूट है यह इनके बात तो चैंपी उर्चि कह उर यह एं अखले हैं यह स्टेश्ट की आफुए है है तो अभ्ली यहां पर पेरिसाइकल यहां से पर्मानेंट नहीं पीपीटी जो है तो उन से आपका यहां पर कंजक्टिव टिस्यू होता है उसके बाद में यह इस तरह से इस तरह से रिंग बनेगी और बाद में जैसे ही और डवलप होगा तो यह फ्लोयम को बाहर की तरफ दखेल देगी और जिस थो आपका किलियर वैसे आपको डिसकुस कर रहा हूं तो अंसर के होगा तो यह कंप्रीटली सेकिंडरी इन ओरी इंपीरियर इन वो यह एक्जामपल वाले को इसन आ गए सारे याद्रक नेंभिएर इसारे जो एक्जामपल दिए गें कहीं से भी को सकता हो यह एक्सी टू गण्रवश्न के लिए कौन कोण से जोलोजिकल पर्क authentically होता है विए सफारी सीचीटू होता है जnement से जाघ दू कि force फियर्स के लिए यहांपर कौन है प्रिफेडल जीलूजिकल पर ओटिकल गार्डन वाइल्ड लाइफ सपारी सीड बैंक होगे तो टोल कितने हो गए यहां पर फोर हो गए तो आंसर हो जाएगा आपका फोर ठीक है तो यह हो गए आपके क्योशन सारे बिल्लकुल NCRT से रिलेट क्योशन थे फिर कर रहा हूं बैटा पेपर जसे लेवल का आता है जिस लेवल का पेपर आता है उसी लेवल के आपके क्योशन मार्क्स आने चाहिए अगर पेपर बिल्लकुल थ्रूआउट एंशेयर्टी है सिंपल है जांपल वगएरा वही है तो आपके मार्क्स अन्डेड परसेंट आने चाहिए बैटा कि 95 भी नहीं 100 परसेंट अगर इसमें क तब तक नहीं पालोगे तब तक मार्क्स अच्छे नहीं आएंगे टार्गेट है कि होना चाहिए 100 परसेंट मार्क लाने हैं वस्ट क्योशन आए नाए डेजंट मेंटर कई बार क्योशन थोड़ा कॉंट्रोवर्सिल तो भी आप अपना दिमाख लगा हो ना आपको सही और माइंड को कूल रखना है बिलकुल फ्रेश रहना है और इसी का रिजल्ट होगा कि आपका जो रिजल्ट है काफी बैट रहेगा ओके ओल दावेस्ट